तो दोस्तों real cricket 24 गेम के अंदर जितना आसान है इसमें चौकों छक्कों की बारिश करना, उससे कई ज़्यादा आसान है real cricket 24 गेम खेलते समय बॉलिंग के दौरान विकेट चटकाना। तो आज की इस वीडियो के अंदर आप सभी को ऐसी ट्रिक देने वाला हूं जिसकी मदद से आप लोग real cricket 24 गेम में बॉलिंग करते समय हर बॉल पर विकेट ले सकते हो बहुत ही आसानी से, बहुत ही सिंपल तरीके से। क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि real cricket 24 गेम में बहुत से बंदे तो बैटिंग तो कर लेते हैं आसानी से, लेकिन इसमें बॉलिंग के दौरान विकेट नहीं ले पाते, चाहे जितना भी गेंद फेंक ले, चाहे जितना वो गेंदबाजी कर ले, लेकिन उनको विकेट नहीं मिलता। क्योंकि दोस्तों आप सभी को जानकारी के लिए बता दें कि real cricket 24 गेम के अंदर बॉलिंग के दौरान कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स है, कुछ ऐसे बटन्स हैं जिसको आप ऑन नहीं करते तो आपको विकेट नहीं मिलता। चाहे आप जितना भी गेंदबाजी कर लें, चाहे आप जितना भी गेंद फेंक लें, आपको विकेट नहीं मिलता जब तक आप उस बटन को ऑन नहीं करेंगे। तो, तो दोस्तों ऐसी कौन सी सेटिंग है, क्या ऑन रखना है बॉलिंग के दौरान, सब कुछ आप सभी को इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पर बताने वाले हैं। बट दोस्तों आप सभी को यहाँ पे बता दें कि आप लोगों को इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पर एक शॉर्ट मैप कोड भी देंगे जिसे आप यूज करके हर बॉल पर विकेट बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाक से लाइक कर देना, और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन देगा उसको भी दबा करके ऑल के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियो की जो अपडेट है वह लगातार मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप सभी को बताते हैं कैसे आप लोग real cricket 24 गेम के अंदर हर बॉल पर विकेट ले सकते हैं। तो देखो दोस्तों real cricket 24 गेम के अंदर लगातार बॉलिंग के दौरान आपको विकेट चाहिए तो यहाँ पे सबसे पहला ध्यान देने वाली बात क्या होती है मैं आप सभी को यहाँ पे बताता हूँ। अगर आपको यहाँ पर real cricket 24 गेम के अंदर यहाँ पर बैक टू बैक विकेट चाहिए तो आप यह ध्यान में ज़रूर रखना कि आपको लगातार फास्ट बॉलर के साथ बॉलिंग नहीं करनी है, बल्कि यहाँ पे आपको यह ध्यान रखना है कि अगर आपको यहाँ पे real cricket 24 गेम के अंदर बैक टू बैक विकेट लेनी है तो यहाँ पे ध्यान आप ये देना कि आप ज़्यादातर स्पिनर को लेकर ही बॉलिंग आपको यहाँ पे करनी पड़ेगी, तभी आप यहाँ से बहुत ही आसानी से विकेट टू विकेट आप ले सकते हैं। और अब चलिए दोस्तों आप सभी को बताते हैं कि real cricket 24 में स्पिनर के साथ गेंदबाजी के दौरान आपको विकेट कैसे मिलेगा, चलिए यहाँ पे बताते हैं। तो देखो दोस्तों सबसे पहले आप सभी को यहाँ पे बता दें कि जब भी यहाँ पर आप स्पिनर के साथ बॉलिंग करने के लिए जाओ विकेट के लिए, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको यह ध्यान रखना है कि अब यहाँ पे आपको गेंद कहाँ पे गिरानी है, कहाँ पे गेंद को टप्पा खिलानी है, ताकि आपको बहुत ही आसानी से विकेट मिल सके। यहाँ पे अगर आप ये सोचोगे कि मैं डायरेक्ट विकेट में मार दूँ तो ऐसा यहाँ पे बिल्कुल असंभव है। Real cricket 24 गेम के अंदर आप यहाँ पर डायरेक्ट हिट विकेट वगैरह में नहीं मार सकते, आप डायरेक्ट विकेट में मारना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है इस गेम के अंदर। आप बहुत ही आसानी से यहाँ पर कैच आउट करा सकते हो, लेकिन विकेट में अगर आप चाहोगे मारना तो यहाँ पे बिल्कुल भी मुश्किल है विकेट में मारना। तो चलो हम यहाँ पर इस गेंद से कैच आउट कराने की कोशिश करते हैं। तो हम यहाँ पर इस गेंद को यहाँ पर टप्पा खिलाने वाले हैं, जिससे हम यहाँ पर कैच आउट कराने की कोशिश करेंगे। कैच आउट कराने के लिए और यहाँ पे इस गेंद को टप्पा खिलाने के लिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको गोले वाली जो बटन देखने को मिल रही है, यहाँ से आपको किस जगह इस गेंद को टप्पा खिलानी है यहाँ से इस इधर उधर आप कर सकते हैं, यानी लेफ्ट राइट आप जहाँ भी आगे पीछे करना चाहते हो उस गोले वाली बटन से कर देते हो। लेकिन जैसा कि मुझे इस गेंद पर विकेट चाहिए तो मैं यहाँ पर ऑफ साइड की तरफ यहाँ पे इस गेंद को टप्पा खिलाऊंगा, यहाँ पे रखूंगा गेंद को एंड उसके बाद यहाँ पे हम लोग ओके पर क्लिक करेंगे। और अब दोस्तों यह पूछ रहा है कि आप इस गेंद को किस तरफ स्विंग कराना चाहते हैं, यानी ये पूछ रहा है कि ऑफ स्पिन कराना चाहते हो, टॉप स्पिन कराना चाहते हो या फिर कैरम बॉल करना चाहते हो। तो हम यहाँ पर क्या सिलेक्ट करेंगे, हम यहाँ पर इस गेंद को ऑफ स्पिन करेंगे ताकि हमको आसानी के साथ विकेट मिल सके कैच आउट करा करके। तो हम यहाँ पर सिंपली सा ऑफ स्पिन पर क्लिक आउट कर देंगे, सिलेक्ट कर लेंगे। और अब इसे सिलेक्ट करने के बाद गेंद की स्पीड सबसे ज़्यादा मायने रखती है दोस्तों। यहाँ पे आपको ध्यान यह जरूर देना है कि गेंद की स्पीड आप कहाँ देखते हो, यहाँ पर आपको देखने को मिलता है गेंद की स्पीड को। तो आपको यह जरूर ख्याल रखना है कि जैसे ही हरी पट्टी पर गेंद रहेगी तभी आपको बॉलिंग करना है, यानी कि स्लो बॉल ही आपको करना है, फास्ट बॉल यानी तेज बॉल आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो आप विकेट बिल्कुल भूल जाओ, विकेट आपको नहीं मिलेगा। आपको बिल्कुल स्लो बॉल ही रखना है, तभी आप बहुत ही आसानी से विकेट ले पाओगे। आपको हरी ग्रीन में जैसे ही वो पट्टी यहाँ पे निशान बनता है तभी आपको वहाँ पे ओके पर क्लिक करके सिलेक्ट कर देना है, वहाँ पे स्टॉप कर देना है, ठीक है। आपको रेड लाइट पर नहीं जाना, रेड में अगर बिल्कुल पूरा चले जाते हो, पट्टी के आगे जाते हो तो गेंद नो बॉल भी हो जाती है, आपको ये तो पता ही होगा। तो चलो दोस्तों हम यहाँ पर इस गेंद को फेंक करके कैच आउट कराने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो कैच उठ चुका है एंड यहाँ पर ये बिल्कुल ले चुका है हमारा फील्डर कैच को। तो यहाँ पे लाइव प्रूफ के साथ आप देख सकते हो, आप लोगों के सामने यहाँ पर विकेट लेकर आप लोगों को दिखा दिया लाइव प्रूफ के साथ। तो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से real cricket 24 गेम के अंदर विकेट ले सकते हो दोस्तों। एंड अगर दोस्तों हम यहाँ पर बात करें कि अगर आपके सामने कोई राइट हैंडेड बैट्समैन बैटिंग कर रहा है तो उसके लिए आपको विकेट कैसे लेना है, तो यहाँ पर आप सभी को जानकारी के लिए बता दें कि आपको बिल्कुल सेम यही लाइन लेंथ रखनी है जो आपने लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन के लिए रखी थी, जो इसके लिए हमको यहाँ पर विकेट मिली है। बिल्कुल सेम यही लाइन लेंथ आप अगर राइट हैंडेड बैट्समैन के लिए भी रखते हैं तो आप बहुत ही आसानी से उसकी विकेट भी ले सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पर हम आप सभी को शॉर्ट मैप कोड भी दे देते हैं, जिसे आप यूज करके अपने real cricket 24 गेम के अंदर हर बॉल पर विकेट भी आसानी से ले पाओगे और बैटिंग के दौरान चौकों छक्कों की बरसात भी कर सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से। इस शॉर्ट मैप कोड को पाने के लिए दोस्तों सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि आपको अपना स्मार्टफोन ओपन कर लेना है। स्मार्टफोन ओपन करने के बाद यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है सर्च बार में न्यूज़ की दुनिया टाइप करके आपको सिंपली सर्च करना है एंड फर्स्ट वाली वेबसाइट ये ओपन कर लेनी है। वेबसाइट ओपन करने के बाद यहाँ पे इसके सर्च में जाना है। सर्च में आपको टाइप करना है फ्री फायर। फ्री फायर आपको सिंपली यहाँ पे टाइप करके सर्च कर देना है इस वेबसाइट के अंदर। सर्च जैसे ही करते हो उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे नीचे की साइड में आपको यहाँ पे जाना है। एंड जैसे यहाँ पे नीचे की साइड में जाते हो तो आपके आप सभी को ये वाली जो पोस्ट देखने को मिल रही है, गरेना फ्री फायर में मुफ्त डायमंड किस तरह से पाए जा सकते हैं अभी जाने। आपको इस आर्टिकल को सिंपली दोस्तों यहाँ पे ओपन कर लेना है। अब जैसे यहाँ पे इस आर्टिकल को आप ओपन करते हो उसके बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की साइड में आपको जाना है। एंड यहाँ पे नीचे की साइड में दोस्तों आप सभी को देखने को मिल जाएगा real cricket 24 गेम का शॉर्ट मैप कोड, जिसे यहाँ पे आपको इसे इस तरह से सेलेक्ट करके कॉपी सिंपली आपको यहाँ पे इस तरह से कर लेना है। कॉपी करने के बाद इसे बीच वाली बटन से अपने मिनिमाइज़ करना है। मिनिमाइज़ करने के बाद आपको सिंपली अपना real cricket 24 गेम दोस्तों ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको सिंपली सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर सेकंड नंबर पर दोस्तों शॉर्ट मैप वाले इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपको क्लिक करने के बाद आपको सिंपली नीचे की साइड में इस क्लाउड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक आउट कर देना है। एंड उसके बाद क्लाउड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद लेफ्ट साइड में सर्च प्रीसेट वाले इस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ पर जो आपने इस कोड को यानी शॉर्ट मैप कोड को कॉपी किया था आपको सिंपली यहाँ पर इस तरह से पेस्ट करके ओके पर क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद सर्च पर ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर प्रीसेट कोड को यहाँ पर आप जो प्रीसेट वन में सेट करना चाहें या प्रीसेट टू में सेट करना चाहें अपनी इच्छा के अनुसार आप कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपका बहुत ही आसानी से real cricket 24 गेम के अंदर चौकों चौकों की बरसात और विकेट भी आप हर बॉल पर बहुत ही आसानी से ले पाओगे इजी और सिंपल तरीके से। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी को हमारी यह वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल का आइकन दिखेगा उसको भी दबा करके ऑल के ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको न्यू वीडियो की जो अपडेट है वह लगातार मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर से किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।